यार हम सब लोग GTA 6 का तो इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अगर वो GTA 5 जैसा निकला ना तो लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, क्योंकि सक्सेसफुल होने के लिए उसे आज तक के best GTA game GTA San Andreas से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। आप कहोगे भाई कि यार GTA 5 में क्या प्रॉब्लम है और gta san andreas जो कि 20 साल पुराना गेम है उसमें ऐसा क्या है। तो आज की वीडियो में मैं 20 फीचर्स बताऊंगा जो कि gta 6 को बिल्कुल gta san andreas से कॉपी कर लेने चाहिए, और वीडियो के बाद ना आप भी एग्री करोगे मेरी बातों से, इसलिए इसे एंड तक देखना। अब रियल लाइफ में तो ऑब्वियसली Gym शुरू करना बहुत भारी टास्क लगता है, पर गेम में जिमिंग करना फन हुआ करता था। हर Gym में हमें काफी सारा इक्विपमेंट मिल जाता था यूज करने को, इससे हमारी फिटनेस पर एक्चुअली में असर पड़ता था। डंबल्स और बेंच प्रेस से मसल स्ट्रॉन्ग करनी हो या फिर साइकिलिंग और ट्रेडमिल से स्टेमिना और स्पीड बढ़ाना हो, ये सबसे हम सीजे की फिजिकल फिटनेस का काफी अच्छा ध्यान रख पाते थे और स्किल्स ना हमें आगे गेम में काम भी आती थी। इनफैक्ट अच्छे फिटनेस के कारण हम फास्ट रन और बेटर क्लाइंबिंग कर सकते हैं। स्विमिंग करते हुए भी हमें अच्छा खासा ऑक्सीजन लेवल मिल जाता है और हम ज्यादा देर तक अंडर वाटर सर्वाइव कर पाते थे। GTA 5 में भी Gym था, बट हमें वो करने की जरूरत नहीं पड़ती थी because game हमें फोर्स ही नहीं करता था। जबकि सैन एंड्रियास में तो अगर आपको गर्लफ्रेंड चाहिए या फिर अगर मोटा नहीं होना तो Gym करना पड़ेगा। सो इसलिए सेम gta 6 में भी आना चाहिए। वैसे उसके लीक्ड फुटेजेस में हमें कुछ कोट्स मिले थे जो हिंट करते हैं कि यार गेम में Gym से रिलेटेड कुछ ना कुछ तो होने वाला है, और एक ओपन Gym भी दिखा था किसी फुटेज में। होपफुली यार gta 6 का जिमिंग सिस्टम भी सैन एंड्रियास के जैसा ही एडवांस हो। Gym and Fitness से ही कंटिन्यू करे तो सैन एंड्रियास में ना खाने वाला फीचर बहुत अच्छे से यूटिलाइज किया गया था, यानी कि अगर हम ज्यादा पिज्जा बर्गर वगैरह खा ले तो हमारा सीजे ना देखते ही देखते मोटा हो जाता है और उसे भागने में बहुत दिक्कत होती है। वही Gym वगैरह जाते रहो और वर्कआउट करते रहो तो बॉडी एकदम कूल सी बनी रहती है, वो भी बिल्कुल मस्कुलर। लेकिन अगर हम ना ही Gym जाए और ना ही खाना खाएं तो सीजे बिल्कुल स्लिम रहता है, बिल्कुल पतला दुबला। इवन कुछ टाइम बाद तो गेम आपसे कहेगा कि भाई आपने कुछ खाया नहीं है, तो इसे जाके खा लो।
You looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat.
ऐसा कुछ GTA 5 में नहीं था, बट होपफुली gta 6 में ऐसा हो। यार आपको याद है कि जब हम मिशन वगैरह नहीं कर रहे होते थे या फिर एनपीसीज को मार नहीं रहे होते थे तो एक्चुअली टैक्सी, एम्बुलेंस और पुलिस के मिशन कर सकते थे, जो कि यूनिक फीचर था थ्री डी GTA games में। भले ही उतना रियलिस्टिक ना हो क्योंकि पेशेंट खुद चल के एम्बुलेंस में बैठता था और पुलिस बन के क्रिमिनल को बस हम गन वगैरह से उड़ा देते थे, बट हाँ एज साइड मिशन ही अच्छा तरीका था टाइम कंज्यूम करने का एंड इवन थोड़ा बहुत पैसा कमाने का। फायर फाइटिंग मिशन में भी आग बुझाने में काफी मजा आता था एंड I guess यार ये मिशन ना हम सब ने गेम में बोर होते हुए जरूर खेले होंगे। बट GTA 4 और GTA 5 दोनों में ही ये मिशंस हटा दिए गए। होपफुली यार gta 6 में वापसी करें जहां थोड़े रियलिस्टिक वे में ही सही हम इन्हें एंजॉय कर पाए। GTA 4 and GTA 5 का वर्स्ट पार्ट यही लगता है कि यार उनमें ना बस एक ही सिटी रहती है और एक्सप्लोर करने पर मैप तो ठीक ठाक बड़ा है, बट वही सैन एंड्रियास में ऐसा लगता था कि यार हम बहुत बड़े स्टेट में रह रहे हो जहां तीन बड़े बड़े सिटीज हैं, उनके अलग अलग एयरपोर्ट्स हैं, अलग अलग ट्रेन स्टेशन हैं। ऑनेस्टली कहूँ तो यार वो ज्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस रहा अभी के गेम्स के मुकाबले। GTA 5 का मैप बड़ा तो है बट अनफॉर्चुनेटली उसमें सिर्फ एक साइड बड़ा सा लॉस सैंटोस शहर मिल जाता है और दूसरी तरफ सिर्फ माउंटेन्स, फॉरेस्ट एंड विलेजेस हैं। सो बंदे का मन ही नहीं करेगा यार उधर जाने का। जबकि सैन एंड्रियास का मैप का डिस्ट्रीब्यूशन बेस्ट है because उसमें तीन कोनों पे तीन सिटीज मिल जाती हैं और बीच में माउंटेन्स, रिवर्स, फॉरेस्ट, विलेजेस और हाईवेज बने हुए हैं। अब स्टेशन से याद आया कि यार काश हमें GTA 6 में Drivable Train मिल जाए, यानी कि सैन एंड्रियास की तरह ही हम वहां पे ट्रेन चला पाए। क्योंकि जब हम स्टेशन पे खड़े हो जाते हैं तो ट्रेन अपने आप आती है और हम ड्राइवर को धक्के से बाहर निकाल के ट्रेन में चढ़ जाते हैं और उसे चलाते हैं और पूरे शहर को घूम सकते हैं। इनफैक्ट ज्यादा देर हाई स्पीड पर चलाने से ना ट्रेन डीरेल भी हो जाती है। ये सब अगर GTA 6 में भी आ जाए तो देखना भाई क्या ही क्या हो सकता है, प्लेयर्स पता नहीं क्या क्या कर लेंगे। वैसे जहां तक लीक्ड फुटेजेस हैं उनमें हमें मेट्रो रेल लाइन तो दिख रही है एटलीस्ट, बट वो चला सकते हैं या फिर नहीं चला सकते उसकी श्योरिटी नहीं है। देखते हैं भाई डेवलपर्स ने क्या सोच रखा है। gta san andreas में साइड मिशंस में ना दो और मस्त एक्टिविटीज मिलती थी और वो है बर्गलरी और ट्रकर मिशंस। बर्गलरी में तो हम चोर बन जाते हैं और लोगों के घरों में घुस के उनका सामान चुराते हैं, वो भी चुपचाप जब सब सो रहे हों। और स्पेशल चीज तो इसमें यह है कि भाई बहुत सारे घर के इंटीरियर्स ओपन हो जाते हैं। ऐसे हाउस रॉबरी के मिशन GTA 6 में होने चाहिए जहां हम रैंडम हाउसेस में घुस पाए और इनको लूट सकें। आपने सैन एंड्रियास में शायद नोटिस किया होगा कि यार as a new driver CJ जब रिवर्स करता था ना तो उसे पूरा सर घुमा के पीछे देखना पड़ता था, बट जैसे जैसे उसने एक्सपीरियंस गेन किया तो वो बस रियर व्यू मिरर देखकर ही रिवर्स कर लेता है। इतनी डिटेलिंग वो भी एक 20 साल पुराने गेम में देखकर होश उड़ जाते हैं। GTA 5 में भी ऐसा होता है जहां एक्सपीरियंस और इनएक्सपीरियंस हेलीकॉप्टर पायलट में फर्क साफ दिखता है, बट इस फीचर को और एक्सपेंड करना चाहिए यार GTA 6 में। उसके बाद हमारी Sex Appeal हमें डेटिंग में हेल्प करती है, जिसे टाइम के साथ बढ़ाना होता है, नहीं तो भाई हमारी गर्लफ्रेंड्स नाराज हो जाएंगी। इवन gta san andreas में तो यार हर गर्लफ्रेंड को अलग टाइप का सीजे पसंद है, किसी को मोटा सीजे तो किसी को मस्कुलर सीजे। वैसे GTA 6 में तो हमें जेसन और लूसिया मिलेंगे जो कि शायद हस्बैंड वाइफ हैं, तो ऑब्वियसली कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वाला सीन ना ही हो होपफुली। बट ऐसे कुछ और कैरेक्टर ट्रेट्स वाले स्किल्स हो सकते हैं जो कि गेम प्ले पे अफेक्ट करेंगे। स्किल्स में एक और इंपॉर्टेंट चीज थी और वो थे Shooting Skills. हर गन को हम जितना ज्यादा चलाएंगे उतना ही उसके हैंडलिंग में इंप्रूवमेंट करेंगे, यानी कि शुरू में अगर एम वगैरह खराब होता है तो प्रैक्टिस करते करते वो एम बेटर हो जाएगा और हम शायद शार्प शूटर भी बन जाएंगे। विजुअली भी देखेंगे तो यार ना गन को पकड़ने का स्टाइल भी चेंज हो जाता है, और उसी में अगर हम छोटे गन्स जैसे कि पिस्तौल, मिनी एसएमजी और सॉन ऑफ शॉटगन को डुअल वील्ड भी कर सकते हैं। ये हिटमैन लेवल पर जाके अनलॉक होता है, उससे पहले हम इन छोटे गन्स को सिंगल ही यूज कर पाते थे और वो भी थोड़े अनस्किल्ड वे में। I hope यार GTA 6 में भी dual wield weapons and guns हो। वैसे ट्रेलर में वो जो आंटी दिखी थी उनके दोनों हाथ में हैमर था, सो प्रोबेबली यार डुअल वील्डिंग वेपन्स तो आने वाले हैं। भाई अब सबको याद ही होंगे वो gta san andreas के बार्बर और टैटू शॉप्स। मतलब भाई बार्बर अंकल तो सीधा बाल उगा देते थे काटने की जगह, भले ही वो अनरियलिस्टिक था बट सीजे के ऐसे फेशियल फीचर्स को कस्टमाइज करने में बड़ा मजा आता था। GTA 5 में भी बार्बर शॉप्स हैं बट वो कस्टमाइजेशन उतने बड़े स्केल पर नहीं दिखती स्टोरी मोड में। समय के साथ बाल वगैरह भी बढ़ते हैं हमारे तीनों करेक्टर्स के, but unfortunately gta san andreas का लेवल मैच नहीं कर पाए। I hope कि जेसन और लूसिया को जैसे हम ट्रेलर्स में देख सकते हैं उन्हें फेशियली कस्टमाइज करने का भी मौका मिले। gta san andreas में Gang Wars में यार क्या ही बात थी। स्टोरी में प्रोग्रेस करते करते हम खुद को पर्सनली भी एक गैंग मेंबर समझने लगते थे।
एक पॉइंट के बाद टेरिटरीज भी अनलॉक हो जाती है और हम खुद से अपने गैंग मेंबर्स को हायर करके उन टेरिटरीज को कैप्चर करने निकल पड़ते हैं, जो कि बहुत कूल लगता है यार। बिल्कुल अपनी सेना के साथ मिलकर दुश्मन के इलाके में घुसो, उन्हें मारो और राजा बन जाओ। ये सब काफी सही लगता है क्योंकि अगर मिशंस वगैरह से कोई बोर हो जाए ना तो वो Gang Wars करके भी टाइम पास कर सकता है। GTA 6 में भी होपफुली यार गैंग्स दिखेंगी, क्योंकि मायामी में भी गैंग कल्चर काफी था और अगर आपने वाइस सिटी खेला है भाई तो उसमें भी हेशियंस, क्यूबन्स और इवन वर्सिटी गैंग भी थी, जो कि डियाज को मारने के बाद हमने बनाई थी। क्या पता gta 6 में वर्सिटी गैंग का मॉडर्न रूप देखने को मिल जाए। Aircraft Carrier तो वैसे GTA 5 में हमें मिलता था, बट सिर्फ ऑनलाइन मोड में, एंड वहां पर कुछ मिशन ही कर सकते थे। और वो Aircraft Carrier भी परमानेंट नहीं होता, कभी कभी तो स्पॉन ही नहीं होता। वही gta san andreas में हमें एक परमानेंट कैरियर मिलता था डॉक पर, जहां फाइटर जेट्स पार्क रहते हैं। और एक मस्त सा कूल मिशन भी था उसमें स्टोरी का, जहां हम जेट्स चुराते हैं और उसके बाद एनिमी फाइटर्स हमारे पीछे पड़ जाते हैं। gta san andreas में कसिनो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, स्टोरी लाइन में भी और ऐसे टाइम पास के लिए भी। हम कसिनो में अलग अलग गेम खेल सकते हैं और गैम्बलिंग कर सकते हैं। बहुत बार जीतने के चांसेस रहते हैं और हारने के तो ऑब्वियसली ज्यादा रहते हैं। और इनफैक्ट हम जब डेट में जाते हैं ना तो कसिनो के गुंडे भी हमारे पीछे पड़ जाते हैं जो हमें मारते हैं फिर बाद में। GTA 5 के सिंगल प्लेयर में हमें कसिनो तो नहीं मिलता, बस जीटीए ऑनलाइन में मिलता है। होपफुली gta 6 की स्टोरी में एक बढ़िया सा कसिनो मिल जाए जहां जाके हम अलग अलग गेम्स खेल पाए और थोड़े पैसे भी जीत सकें। gta san andreas में बहुत प्लेयर्स ने ध्यान दिया होगा कि यार बहुत सारे जिम्स हैं और उन्हीं अलग अलग जिम्स में हमें डिफरेंट फाइटर मिलते हैं जिनसे फाइट कर सकते हैं। अब हर फाइटर के पास यार अलग अलग स्किल्स होती हैं, कोई बॉक्सिंग जानता है, कोई टाइकोंडो और कोई थाई बॉक्सिंग। ये सब हमें उन फाइटर्स या फिर ट्रेनर से सीखने होते हैं जो कि तीन डिफरेंट मूव सिखाते हैं कॉम्बोज के साथ, और सारे मूव्स ना यूनिक होते हैं एनिमेशन के साथ। ये सच में काफी मजेदार है कि यार सीजे नए नए फाइटिंग स्किल सीखता है और एनपीसीज पे जाके ट्राई करता है। gta san andreas में जब आपके पास कोई शार्प मिली वेपन होता है जैसे स्वॉर्ड या फिर नाइफ, तो उसे अलग तरह से लोगों को मारा जा सकता है। स्वॉर्ड से पहले हमला करने पर बंदे का गला ही कट जाता है, जो कि GTA 5 में तो नहीं था, पर अगर gta 6 में हमें एक्स्ट्रा वायलेंस देखने को मिलता है भाई तो वो एचडी में इफेक्ट्स देखने में बहुत ज्यादा मस्त लगेंगे, एकदम ब्रूटैलिटी वाली फीलिंग आ जाएगी। gta san andreas में हमें डिफरेंट तरह के स्कूल्स मिलते थे व्हीकल के लिए, driving school, pilot school, boat school और इवन बाइक स्कूल। और सभी स्कूल्स में ना एक्चुअली बहुत बेहतर ढंग से हम व्हीकल हैंडलिंग का यूज सिखाया जाता था, जो अगर हम प्रॉपरली कर ले तो हमारे स्किल्स बहुत बढ़ जाते थे। फ्लाइंग स्कूल करना जरूरी था, बट बाकी स्कूल्स अपने चॉइस से कर सकते थे। GTA 5 में हमें फ्लाइंग स्कूल तो मिलता है पर बाकी स्कूल्स नहीं मिलते। I hope यार gta 6 में भी और स्कूल्स आए ताकि अपने करेक्टर के स्किल्स को रिफाइन किया जा सके। GTA 5 से यार बहुत लोगों को शिकायत थी कि यार इसमें gta san andreas या फिर GTA 4 जैसी स्टोरी नहीं मिलती, मतलब वो छोटी फील होती है और ना ही इतनी अच्छी है। gta san andreas में 100 मिशंस थे, वही GTA 4 में 88 और GTA 5 में सिर्फ 69 मिशंस, सो थोड़ा सा मजा तो कम हो ही जाता है। और जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि GTA 5 की डीएलसीज आएंगी वो भी हमें कभी देखने को नहीं मिली। सो इसलिए भाई होप ही करते हैं कि gta 6 की जो स्टोरी थोड़ी सी लंबी है और उसमें कम से कम 100 मिशन तो हो एटलीस्ट। gta san andreas में हमें हर सिटी में बहुत सारे प्रॉपर्टीज मिलते थे खरीदने के लिए और हर सेफ हाउस का इंटीरियर काफी अलग हुआ करता था। इनफैक्ट हिल साइड वाले हाउसेस तो इतने सुंदर से डिजाइन करे थे कि खरीदने के बाद एकदम अमीरों वाली फीलिंग आती है। और इन्हीं सेफ हाउसेस में भले सीजे सिर्फ अकेला ही रहता था, बट हाँ इन सभी सेफ हाउसेस की वजह से सैन एंड्रियास को एक्सपीरियंस करने में मजा बहुत आता था और हम अपने पैसों को भी अच्छे से यूटिलाइज कर पाते थे। वाइस सिटी एक बहुत सुंदर सिटी है और उस सिटी में सुंदर सुंदर बिल्डिंग्स हैं। सो होपफुली बहुत सारे प्रॉपर्टीज हमें ऐसी मिले जिन्हें हम परचेज कर सके और उनके इंटीरियर्स को एक्सप्लोर कर सकें। वो सैन एंड्रियास का लो राइडर मिशन याद है? वैसे तो वो एक बार में थोड़ा सा मुश्किल है पार करना, बट हाँ उसमें काफी मजा आता है जहां हम अपने कस्टमाइज लो राइडर को कार मीट्स में ले जा सकते हैं और वहां पे शो ऑफ कर सकते हैं और साथ में डांस भी कर सकते हैं। GTA 6 के ट्रेलर में हमने देखा था कि यार लो राइडर कार्स का कल्चर तो जरूर दिखाया गया है और उसमें भी डिफरेंट तरह के न्यू कार्स और उनके कूल डिजाइन भी हैं। सो होपफुली यार लो राइडर वाले कल्चर को एंजॉय करने में काफी मजा आने वाला है। Then GTA San Andreas में रिस्पेक्ट इंपॉर्टेंट होता था, सिंस हम गैंग मेंबर होते थे और उन्हें हायर करने के लिए ज्यादा रिस्पेक्ट चाहिए होती है। इवन RDR 2 में भी ऑनर का सिस्टम डाला गया था, पर GTA 5 में ऐसा कुछ भी नहीं था। देखते हैं कि यार gta 6 में रिस्पेक्ट, काइंडनेस या फिर करिश्मा जैसे ट्रेट्स आते हैं या फिर नहीं आते। वेल, कितने सारे लोग हैं जो आज भी सैन एंड्रियास खेल रहे हैं। क्यों? क्योंकि गेम की मॉडिंग कम्युनिटी काफी एक्टिव है और बहुत सारी कूल चीजें हमें देखने को मिल जाती है गेम के अंदर। I hope GTA 6 में भी हमें सेम Mod Support मिले। वैसे तो GTA 5 का भी Mod Support ऑलरेडी अच्छा है, बट रिसेंटली ना रॉकस्टार गेम्स और टेक टू इंटरैक्टिव कुछ ज्यादा ही स्ट्रिक्ट हो चुके हैं मॉडिंग कम्युनिटी को लेकर। सो होपफुली भाई gta 6 में अंधी फ्रीडम दी जाए मॉडर्स को और वो बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें डाल पाए गेम के अंदर। तो यार यही थी कुछ विशेष gta 6 को लेकर कि हाँ भाई ये फीचर्स रॉकस्टार ऐड करे सैन एंड्रियास से ताकि गेम को पूरी तरह फील किया जा सके। कोई फीचर मिसिंग लग रहा हो या फिर कोई चीज अच्छी ना लगे तो बताना एक बार कमेंट्स में। बाकी अगर आपको 10 ऐसे गेम्स के बारे में जानना है जिनको भाई आपको बिल्कुल टच भी नहीं करना चाहिए तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो। एंड अगर 10 बेस्ट मोबाइल गेम्स के बारे में जानना है जो कि GTA 5 role play वाला एक्सपीरियंस आपको देंगे तो उसके लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।